अब देख रहे हैं आज तक आफिसाथ हुमें निहावाथ हम्नाक्शन केजरी स्टाइल करप्शन पर केज़िवार के मंत्री ने छापा मारा तो पूरी दिल्ली हैरान रह गई जी हाँ, दिल्ली के डिप्टी सीम मनीश्ट सोधिया ने परेजिडन स्टेट में बने, सरकारी स्कूल में बड़े भरष्टा चार का भंडा फोर किया है और वो भी खुद छापे मारी करके मनीश सोधिया ने स्कूल में कॉर्स के नाम पर चल रहे घुटाले की सारी परते खोल डाली आम आदमी की सरकार एक्षन में हैं और एक्षन में हैं दिल्ली के डिप्डिस सीम प्रश्टाचार के खिलाफ कसम खाने वाली आपकी सरकार सबसे पहले प्रश्टाचार का खात्मा करने निकली है जी हाँ प्रश्टाचार की परतें उधरने निकले हैं केजरिवाल के राइट हैंड यानी डिप्टी सीम मनीश सिसोधिया दिल्ली के डिप्टी सीएम ने किया बड़ा खुला सा दिल्ली के सरकारी स्कूल में प्रश्टा चार का भांडा फोर्ड मनीश सिसोदिया ने मारा सरकारी स्कूल पर छापा दिल्ली के सरकारी स्कूल में बड़ा घोटा ला तस्वीरें दिल्ली के प्रेजिडेंट स्टेट में बने सरकारी स्कूल की हैं आप देख सकते हैं कि दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीश सिसोधिया की स्कूल में छापे मारी चल रही है मनीश सिसोधिया ने क्लासरूम से लेकर प्रिंस्पल के ओफिस तक स्कूल के रजिस्टरों से लेकर तमाम फाइलों तक एक एक बिल एक एक रसीद को चान मारा फिर जो खुलासा हुआ उसे सुनकर आप भी चौँक जाएंगे जी हाँ सरकारी स्कूल में चल रहा था फूट घोटाला राज़ानी के सरकारी स्कूल में राशन के नाम पर चल रहा था भ्रष्टाचार और जब ये सच्चाई खुद डिप्टी सीम मनीश सिसोदिया ने अपनी आँखों से देखी तो खुले आम भ्रष्टाचार से उनका भी मा था भनना गया लाखो रुपई के फरजी बिल बच्चों को फूट प्रोड़क्शन की पढ़ाई के नाम पर बड़ी लूट फिर क्या था मनीश सिसोदिया सिलसिलेवार सारी धांदली की परते खोलते चले गए हम आपको भ्रष्टाचार और फूट घोटाले के खिलाफ दिल्ली के डिप्टी सीम का पूरा आपरेशन भी दिखाएंगे कैसे मनीश सिसोदिया ने स्कूल में चल रहे फूट घोटाले को ओजाकर किया लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि डिप्टी सीम को प्रिजडेंट स्टेट में बने सरकारी स्कूल में गड़बड़ी की शिकायत मिल रही थी फिर क्या था उप मुख्यमंत्री ने पूरे लाव लशकर के साथ धावा बोल दिया फिर क्या था एक एकर सरकारी स्कूल में चल रहे घोटाले की पोल खुलती चली गई स्कूल प्रिंसिपल से लेकर टीचरों तक सबको लाइन में लगा दिया गया फिर डिप्टी सीम ने एक्शन भी लिया और रियक्शन भी दिया दिल्ली के डिप्टी सीयम ने सरकारी स्कूल पर लाइव रेट डाली खोटाली की सूचना पर मनीश सिसोदिया अपनी टीम के साथ सरकारी स्कूल में पहुँचे और फिर शुरू हुआ ओपरेशन करप्शन मनीश सिसोदिया ने चात्रों से पूछताच के साथ स्कूल के प्रिंसिपल और टीचरों के भरष्टाचार का कच्चा चिठा खोल डाला आईए देखते हैं पूरा ओपरेशन भरष्टाचार के खिलाब डिप्टी सीयम मनीश सिसोदिया के कदम प्रेजिडेंट एस्टेट के सरकारी स्कूल की तरफ बढ़ रहे थी स्कूल के कॉरिडोर से होते हुए मनीश सिसोदिया पूरी टीम के साथ बारवी क्लास में दाखिल हो गए सक पकाए टीचरों की जैसे हवाईयां उड़े हुई थी मनीश सिसोदिया ने सबसे पहले सवाल किया स्कूल में भष्षाचार और घोटाले के ख़वर पुखता थी और डिप्टी सीम सक्त कारवाई के मूड में थी फिर मनीश सिसोदिया ने एक छात्र से स्कूल का टाइम टेबल निकल वाया और तेजी से नजरे दोडा ली कौन सा पिरियड कब और किस दिन चलता है और भष्षाचार की नब्स यहीं से पकड़ ली जैसे कि शिकायत मिली थी वो पक्की नजर आने लगी मनीश सिसोदिया ने छात्रों से पूछा जी हाँ स्कूल से डिप्टी सीम को शिकायत मिली थी कि स्कूल में फूड प्रड़क्शन की पढ़ाई कराई जाती जबकि ऐसा कुछ नहीं होता और तो और इसके लिए स्कूल बजट भी बनाता है और राशन खरीदने के नाम पर पैसा भी जेबों में भरा जा रहा है बच्चों से जानकारी लेने के बाद मनीश इसोदिया सीधे प्रिंसिपल आफिस में चापा मारते है रजिस्टरों के चानबीन करते हैं फाइलें देखते हैं फाइल देखते हैं इस स्कूल में भश्चाचार की पोल खुलने लगती है फाइल में फूड प्रड़क्शन की पढ़ाई के लिए पांच करमचारियों का नाम लिखा था जब कि मनीश इसोदिया के पास खबर थी कि एक ही करमचारी स्कूल में काम कर रहा है शब्रौ और बाकि चार गायब है सेलरी जाने का हर महीने 6800 फाइल बता रही थी कि 5 करमचारियों का स्टाफ है और बाकाइदा सबको तनफ़ा भी हर महीने दी जा रही थी एक करमचारी को 6840 रुपए इसके बाद मनीश दुसोदिया ने वो तमाम बिल भी पकड़ लिए जो फ्रशाचार के लिए फर्शी बनाए गए थे यहाँ पे फूट प्रड़क्शन का एक कोर्स चलता है अभी बच्चे थे जिनका कहना है कि कोई लैब नी चली कोई कुछ हो नी हुआ लैब हे ही नहीं चली उसके बिल जा रहा है हर महीने मटन, चिकन, मिल्क, रेड चिली, होनियन, कोकंबर, बेशन, स्वीट कॉर्ण, मैदा, दाल चीनी, यह सारे चीज़े यह सारा थे यह सारा हर महीने खरीदा जा रहा है और यह बच्चे कहते हैं कि जी हमें एक दिन, पूरे साल में एक ट्रेक्टिकल हुआ है कोई ट्रेक्टिकल ने हुआ है वो भी कुकीस का हुआ है मनिश्ट सोदिया घोटाले का पूरा ब्योरा सुनाते है चिकन रेड दिखाते है जो 210 रुपए किलो के हिसाब से 5 किलो हर महीने खरीदा जा रहा था हम आपको बता दें कि ये तबाम बिल फर्जी निकले और ये खुद डिप्टी सीम ने पकड़ा क्यूंकि 210 रुपए के हिसाब से 5 किलो चिकन बैटता है 1050 रुपए का जबकि बिल पर लिखे हुए थे 850 रुपए बिलो में इसी रेट पर हर महीने चिकन खरीदा जा रहा था अब बारी प्रिंसिपल की थी फिर डिप्टी सीम ने प्रिंसिपल से स्टॉक्स रजिस्टर देखने को कहा और अलमारी भी खुल वाली और इस सरह से पूरे पौने दो घंटे मनीश दिसोदिया ने प्रेजडेंट एस्टेट के स्कूल की पूरी चान बीन कर ली सारे भश्चाचार और घुटाले की सच्चाई खोल कर रख दी दिली से कुमार कुणाल के साथ आज तक ब्योरो सरकारी स्कूल में चल रहे भश्चाचार को देखकर डिप्टी सीम दंग रह गए फिर तो मनीश दिसोदिया ने फैसला on the spot ही सुना डाला जिहां प्रिंसिपल को पहली फुरसत में सस्पेंड करने का आदेश दिया और एक टीचर को भी टर्मिनेट कर दिया भश्चाचार का उधगाटन किसने किसने किया अब जाज इसी की चल रही है नए नए कोर्स छात्रों के बहतर भविश्य के लिए चलाये जाते हैं लेकिन कोर्स के नाम पर जो भश्चाचार और घोटाले हो रहे हैं उस से जनता भी हैयान है और दिल्ली सरकार भी जी हाँ, जिस food production कोर्स के नाम पर छात्रों को तरह तरह का खाना बनाने की training दी जानी चाहिये थी छात्रों को ये बताया जाना चाहिए था की food production क्या होता है और कैसे होता है उस ट्रेणिंग के नाम पर स्कूल में चल रहा था बड़ा घोटाला लाखु रुपए के फर्जी बिल खुद डिप्टी सीएम मनीश सिसोधिया ने पकड़े राशन के नाम पर भष्टाचार की सचाई खुद डिप्टी सीएम ने उजागर की डिप्टी सीएम ने प्रिंसिपल से लेकर तमाम टीचर्स से फूड प्रोडक्शन के बारे में सवाल पूछे लेकिन किसी के पास कोई जवाब नहीं था लेहाजा डिप्टी सीएम ने एक्शन भी फौरण ही ले लिया प्रिंसिपल को सस्पेंट कर दिया गया एक टीचर को टर्मिनेट कर दिया गया और पूरे घोटाले की जाच के आदेश भी मौके पर ही दिये गया आपके अंदर आपसी रंजिश और पार्टी में बगावत के बीच केजरिवाल सरकार ने सरकारी स्कूल में भ्रष्टाचार की पोल पट्टी खोल कर ये तो दिखा दिया कि सरकार आपसी जंजटों में नहीं बलकि काम पर लगी है दिल्ली से कुमार कुनाल के साथ आज तक भी रो